हेलो फ्रेंड्स, मैं राशिद अली एक बार फिर आपका आपके अपने चैनल POLYTECHNIC CLASSES में स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, जैसा आपको पता है हम टीडीपी स्टार्ट कर चुके हैं। टीडीपी का आज हमारा सेकंड लेक्चर है फ्रेंड्स। अगर बात करें हम टीडीपी के फर्स्ट लेक्चर की, ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन के फर्स्ट लेक्चर की, तो फर्स्ट लेक्चर में हमने चैप्टर नंबर वन के जितने भी एमसीक्यूज़ बनने वाले थे उसको डिस्कस किया था फ्रेंड्स। तो हमारे जो सेशन है फ्रेंड्स वो हमारे चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज हमारे सेशन हो रहे हैं और एमसीक्यूज़ तो क्योंकि आपको पता है जो आपका बीटीयूपी बोर्ड का जो पैटर्न है वो बिल्कुल डिफरेंट हो गया, बिल्कुल चेंज हो गया है। एमसीक्यूज़ क्वेश्चन आने हैं तो उसी को हम टारगेट करते हुए चल रहे हैं फ्रेंड्स। आज हमारा सेकंड लेक्चर है। सेकंड लेक्चर में हम चैप्टर नंबर सेकंड के जो एमसीक्यूज़ बनने वाले हैं उसको कवर करेंगे। फ्रेंड्स एक चीज़ और बता दें कि हमारे इस चैनल पर electrical first year, electrical second year, electrical final year के जितने भी सब्जेक्ट हैं सबको एमसीक्यूज़ बेस कवर कराया जा रहा है। इलेक्ट्रिकल के साथ साथ हमारे इस चैनल पर मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रॉनिक्स के भी जो सब्जेक्ट है उसको कवर किया जा रहा है। तो आपका फ्रेंड्स किसी भी ब्रांच में किसी भी सेमेस्टर में हो तो उसके साथ आप इसको शेयर कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है फ्रेंड्स जो मार्केट है वहाँ पर एमसीक्यूज़ बेस्ड क्वेश्चन नहीं मिल पा रहे हैं और स्पेशल diploma स्तर के तो बिल्कुल ही अवेलेबल नहीं है, क्योंकि आपको पता है फ्रेंड्स कि आपका जो पैटर्न है वो बिल्कुल अभी चेंज हुआ है। तो आप इसको शेयर कर दीजिएगा जिससे वो और बच्चे भी इसका फ़ायदा उठा सकें और अच्छे मार्क्स गेन कर पाएँ। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फ्रेंड्स सेशन स्टार्ट करने से पहले आपको एक चीज़ बता दें कि अगर आप इस सेशन का pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दिया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सेकेंड चैप्टर स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर टू आपका है फ्रेंड्स लाइंस पैरामीटर। तो अगर लाइंस पैरामीटर की बात करें तो पहले हम इसका इंट्रोडक्शन पार्ट्स देख लेते हैं, उसके बाद हम इसके इसके एमसीक्यूज़ करेंगे, क्योंकि आपको पता है एमसीक्यूज़ करने से पहले हमारे माइंड में एक राइट स्ट्रेटेजी या फिर राइट अंडरस्टैंडिंग होना ज़रूरी है। तो उस अंडरस्टैंडिंग के लिए हम क्या कर रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर इसके इंट्रोडक्शन को देखेंगे एक बार। तो इंट्रोडक्शन में मैं बता दूं फ्रेंड्स आपको कि लाइंस पैरामीटर क्या होते हैं। तो अगर हम ट्रांसमिशन लाइन की बात करें तो आपको पता है जो ट्रांसमिशन लाइन है वो प्योरली एसी सर्किट है फ्रेंड्स। तो अगर हम बात करें प्योरली हमारा जो इलेक्ट्रिकल नेटवर्क है ट्रांसमिशन लाइन, तो आपको पता है नेटवर्क किससे मिलकर बना है, डिफरेंट टाइप्स और ऑफ ब्रांचेस से मिलकर बना होता है, जैसे रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस एंड कैपेसिटेंस, सारे के सारे कनेक्टेड होते हैं या कभी कभार दो भी कनेक्टेड होते हैं, लाइन रेजिस्टेंस इंडक्टेंस, कभी कभार इंडक्टेंस रेजिस्टेंस भी कनेक्टेड होता है, कभी कभार आपका कैपेसिटेंस इंडक्टेंस भी कनेक्टेड होता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, हो सकता है कि बहुत सारी ऐसी लाइंस होती हैं या ऐसे नेटवर्क होते हैं जहां पर तीनों पैरामीटर आपके अवेलेबल होते हैं। तो फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं ट्रांसमिशन लाइन की, तो ट्रांसमिशन लाइन में आपका रेजिस्टेंस भी एग्जिस्ट कर, करता है, इंडक्टेंस भी एग्जिस्ट करेगा और साथ के साथ आपका जो कैपेसिटेंस है वो भी एग्जिस्ट करेगा। तो ये जो स्थिरांक निकल कर आ रहे हैं रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस एंड कैपेसिटेंस, तो ये हमारे क्या है फ्रेंड्स, ये हमारे लाइंस पैरामीटर हैं।
तो अगर आप पहला क्वेश्चन तो यहीं से बन जाएगा कि ट्रांसमिशन लाइन में कितने प्रकार के लाइन पैरामीटर होते हैं, तो आपको पता है कि तीन प्रकार के लाइन पैरामीटर होते हैं, रेजिस्टेंस, कैपेसिटेंस एंड इंडक्टेंस। तो अगर हम बात करें फ्रेंड्स कि तीनों की जो मेजरमेंट है उसको कैसे मेज़र किया जाता है, तो आपको पता है जो रेजिस्टेंस है उसको ओम में मेज़र किया जाएगा। पर अगर हम बात करें लाइन्स पैरामीटर की फॉर्म में या फिर ट्रांसमिशन लाइन के फॉर्म में बात करें तो ट्रांसमिशन लाइन के हिसाब से आप कैसे इसको कैलकुलेट करोगे, ओम पर किलोमीटर मीन्स लेंथ पर किलोमीटर लेंथ, प्रति किलोमीटर लेंथ के आधार पर आप क्या करोगे, इसको कैलकुलेट करोगे प्रति किलोमीटर के हिसाब से। अगर फ्रेंड्स बात करें रेजिस्टेंस, तो रेजिस्टेंस की वैल्यू जो है वो डिस्टेंस के साथ साथ बढ़ती है। कहने का मतलब अगर आपकी लेंथ बढ़ जाएगी तो आपकी जो प्रतिरोध है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि अगर आप प्रतिरोध वाला फार्मूला अप्लाई कर दें आर बराबर रो एल अपॉन ए, तो जब लेंथ बढ़ेगी फ्रेंड्स कंडक्टर की तो आपका जो प्रतिरोध है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, तो इस हिसाब से हम क्या करेंगे, जो हमारा रेजिस्टेंस है ट्रांसमिशन लाइन का अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो पर किलोमीटर लेंथ के आधार पर उसको कैलकुलेट करेंगे, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर हम इंडक्टेंस की बात करें फ्रेंड्स, अगर इंडक्टर की बात करें तो इंडक्टर को भी हम इसी प्रकार मेज़र करेंगे। इंडक्टर को कैसे मेज़र करेंगे, हेनरी प्रति किलोमीटर, तो इसको भी हम लेंथ के आधार पर ही मेज़र करेंगे फ्रेंड्स। सिमिलरली अगर हम बात करें कैपेसिटेंस की, कैपेसिटर की, तो कैपेसिटर को आप कैसे कैलकु मेज़र करोगे, तो कैपेसिटर को भी आप करोगे फैरेड पर किलोमीटर। तो फ्रेंड्स अगर मैं बता दूं कि आप पहला क्वेश्चन तो ऐसे निकल कर आ गया कि लाइन पैरामीटर कौन कौन से होते हैं, तो आप सिंपल बता दोगे रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस एंड कैपेसिटेंस हो गए। दूसरा क्वेश्चन निकल कर आएगा कि इसको मेजर किया किसमें किया जाता है, तो पर किलोमीटर में मेजर किया जाएगा, मतलब प्रति प्रति किलोमीटर जो लेंथ है उसके आधार पर। तो फ्रेंड्स ये दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर हम बात करें कि जो आपका कैपेसिटेंस है वो कहाँ फॉर्म होता है, तो आपको पता, तीसरा क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि आपका जो कैपेसिटर है वो कैसे फॉर्म हो जाता है। तो अगर हम बात करें कैपेसिटर की, तो कैपेसिटर क्या क्या करता है फ्रेंड्स, अगर कोई हम दो प्लेट दे दें और उस पर चार्ज हो और उसके बीच में हम एयर गैप लगा दें या फिर कोई डायइलेक्ट्रिक मटेरियल को भर दें, तो वो क्या बन जाता है, आपका कैपेसिटर बन जाता है। तो यहाँ भी क्या होगा फ्रेंड्स, जो हमारी ट्रांसमिशन लाइन है, ये हमारी मान मान लीजिए ट्रांसमिशन लाइन है, आपको पता ही अर्थ है। अब फ्रेंड्स क्या होगा, अर्थ क्या होता है, रिवर्स पाथ कहलाता है। तो अगर ये रिवर्स पाथ है या नेगेटिव चार्ज यहाँ पर है, पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर, तो क्या हुआ, दो प्लेटें फॉर्म हो गई, पहली प्लेट दूसरी प्लेट, और इसके बीच में क्या होगा, यहाँ पर एयर होगी फ्रेंड्स, या फिर डायइलेक्ट्रिक होगा, डायइलेक्ट्रिक जो नॉन कंडक्टिंग मटेरियल है। तो जब एयर होगी यहाँ पर, एयर गैप हो गया फ्रेंड्स, तो जो कैपेसिटर है वो फॉर्म हो गया यहाँ पर। तो जो आपका ट्रांसमिशन लाइन है, ट्रांसमिशन लाइन और अर्थ के मध्य में जो कैप जो फिनोमिना फॉर्म हो रहा है उसी को हम बोल रहे हैं कैपेसिटेंस। ठीक है फ्रेंड्स, तो कैपेसिटेंस कहाँ से फॉर्म हो गया ये आपको पता लग गया। I think अब आगे बढ़ेंगे तो अब आसानी से आप जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको कर पाएंगे। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर वन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर वन बोल रहा है किसी सुचालक की लंबाई तीन गुना बढ़ाने से इसके प्रतिरोध में क्या प्रभाव पड़ेगा, ये पूछना चाह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर वन में कहा गया है कि अगर हम जो हमारा कंडक्टर है उसकी लेंथ को तीन गुना बढ़ा दें तो उसका जो प्रतिरोध है उसमें कितना परिवर्तन होगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता चुका अभी फार्मूला कि आपका जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, आर बराबर आर इक्वल टू, एक सेकंड फ्रेंड्स मैं इसको थोड़ा सा हट, हटा दूँ। अगर मैं फॉर्मूले की बात करूँ तो होता है R equal to rho L upon A. अब क्या बोल रहा है फ्रेंड, वो ये बोलना चाह रहा है कि आपके वायर्स जो है, वायर है उसकी लंबाई को तीन गुना किया जा रहा है। अगर मैं इसको कांस्टेंट मान लूँ, इसको कांस्टेंट मान लूँ, तो जो आपका रेजिस्टेंस है फ्रेंड्स वो directly proportional to the length of the conductor, तो कंडक्टर की लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। अब जब लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा तो आप क्या कर रहे हो, लेंथ की लेंथ तो ही बढ़ा रहे हो तीन गुना, तो जब लेंथ तीन गुना बढ़ा देंगे तो हमारा जो रेजिस्टेंस है फ्रेंड्स वो भी तीन गुना हो जाएगा, ठीक है, पहले वाले का तीन गुना हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है जब ये एल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो एल कितना बढ़ रहा है फ्रेंड्स, तीन गुना बढ़ रहा है, तो आपका प्रतिरोध भी तो तीन ही गुना बढ़ेगा फ्रेंड्स, ठीक है, तो तीन गुना आपका क्या होगा, प्रतिरोध इंक्रीज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है फ्रेंड्स, मैं आपके आपके साथ आपके लिए ये जो एनालिसिस है उसको भी लेकर आया हूँ, तो आप एनालिसिस को भी देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, सेकंड क्वेश्चन में क्या कहा गया है, सेकंड क्वेश्चन में कह रहा है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। तो कौन कौन से स्टेटमेंट को कंसीडर किया किया गया है, इसमें विचार की इन मतलब इसको विचार करना है, तो देखिएगा क्या बोल रहा है। तो स्टेटमेंट पहले पढ़ते हैं। High voltage is used in long distance power transmission in order to, बोला लंबी दूरी के शक्ति संचरण मतलब ट्रांसमिशन लाइन, शक्ति संचरण मतलब ट्रांसमिशन लाइन में डैश उच्च वोल्टा का प्रयोग किया जाता है। तो अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स की जो आपकी वोल्टेज है, पहले मैं इसको करने से पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और बता दूं आपको फ्रेंड्स, जितने भी मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूं वो सब के सब अपने आप में दो दो क्वेश्चन को फॉर्म करेंगे, तो आप लिखते हुए चलिएगा। तो पहले तो मैं इसको बता दूं फ्रेंड्स की जो बोल रहा है हाई वोल्टेज की बात कही जा रही है, तो पहले मैं वोल्टेज और आपका जो स्टेबिलिटी है या फिर जो आपका अदर पैरामीटर्स हैं उसमें मैं एक बार तुलना कराता हूं। तो अगर मैं बात करूं हाई वोल्टेज की, तो आपको पता है फ्रेंड्स कि अगर हम बात करें ट्रांसमिशन लाइन की, तो ट्रांसमिशन लाइन में जो आप पावर का ट्रांसमिशन कर रहे हो तो वो कांस्टेंट पावर होती है, जितना आप सेंडिंग एंड से भेज रहे हो उतना तो ही मिलेगी आपको, लेकिन वो क, वो बात अलग है कि जो लाइन पैरामीटर है उसके कारण आपकी जो सेंडिंग एंड है और बोल्टिंग सॉरी सेंडिंग एंड और रिसीविंग एंड का जो वोल्टेज है वो डिफरेंट आपको मिलता है। तो सेंडिंग एंड और वोल्टेज, जो सेंडिंग एंड का वोल्टेज है और आपका जो रिसीविंग एंड का वोल्टेज है उसमें जो वेरिएशन है, वो जो डिफरेंशिएशन है, तो उस डिफरेंशिएशन को क्या बोलते हैं, फ्रेंड्स ऑप्शन में बताइएगा क्या बोलते हैं उसको, आप बता सकते हैं, मैं इसको स्किप करके चल रहा हूँ, हो सकता है आप बता दें, चलिए मैं बता ही दे रहा हूँ। तो जो आपका सेंडिंग एंड का वोल्टेज है, मान लीजिए ये आपका ट्रांसमिशन लाइन होगी, आपने यहाँ पर बी वन सेंड किया, आपको रिसीविंग एंड पर बी टू मिला। अगर हम आइडियल ट्रांसमिशन लाइन की बात करें तो आइडियल ट्रांसमिशन लाइन में तो जितना हम यहाँ पर सेंड कर रहे हैं उतना ही हमको यहाँ मिलना चाहिए, पर ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। कभी कभार क्या होता है उससे लेस मिलता है, कभी कभार उससे ज़्यादा भी मिल जाता है। कैसे मिलता है? तो जो लाइन पैरामीटर हैं, रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस, कैपेसिटेंस, इनके कारण क्या होता है, इसका मैग्नीट्यूड में चेंज मतलब बदलाव आ जाता है, कभी कभार बढ़ जाते हैं और कभी कभार घट जाते हैं, डिक्रीज होता है। जनरली डिक्रीज हो, हो जाते हैं क्योंकि बीच में I R drop भी हो जाता है, आपका वोल्टेज ड्रॉप भी होता है। तो इसका जो डिफरेंस डिफरेंस है फ्रेंड्स दोनों का, बी वन और बी टू का जो डिफरेंस है, तो इस डिफरेंस को बोलते हैं वोल्टेज रेगुलेशन। फ्रेंड्स इसको लिखते हुए चलिएगा कहीं भी, ठीक है। तो इसको वोल्टेज रेगुलेशन करते हैं। अब दूसरा कॉन्सेप्ट मैं बता दूं फ्रेंड्स, यहाँ बोला गया कि जो हाई वोल्टेज है, लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में हाई वोल्टेज को आप क्यों फ्लो कराते हो, तो उसका रीज़न ये है कि हाई वोल्टेज पर क्या होगा, जब हाई वोल्टेज होगा, मैंने अभी आपको बताया कि कांस्टेंट पावर ट्रांसमिट हो रही है। जब कांस्टेंट पावर ट्रांसमिट हो रही है तो पावर का फॉर्मूला होता है बी बराबर I R. अब जब कांस्टेंट पावर ट्रांसफ़र हो रही है फ्रेंड्स, तो आपको क्या चाहिए कि आपको क्या करना है, आपको वोल्टेज की जो वैल्यू है उसको क्या करना है, उसको अप कराना है। वोल्टेज जब अप कराओगे और कांस्टेंट का केस है तो कांस्टेंट कैसे बनेगा कि जितना आपका वोल्टेज अप हुआ उतना जो करंट है वो डिक्रीज हो जाएगा। तो वोल्टेज इंक्रीज करने का हमारा पहला रीज़न क्या होता है, करंट को कम कर देना। पहली चीज़ करंट को कम कर दिया। अब पहली चीज़ ये होगी करंट को कम कर दिया। दूसरी चीज़ ये हो सकती है कि करंट को कम करने का क्या रीज़न है, तो करंट को कम करने का रीज़न ये था कि जो आपके लॉसेस हो रहे हैं वो मिनिमाइज हो जाए, क्योंकि वोल्टेज जो आपका I R loss है वो क्या होता है, अगर हम वोल्टेज ड्रॉप की बात करें तो I R होता है, यहीं पर आई की वैल्यू कम हो गई तो ये भी ड्रॉप आपका कम हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप वोल्टेज, आप जो रेजिस्टेंस है उसको तो कम कर नहीं सकते क्योंकि जितना कंडक्टर का रेजिस्टेंस होगा वो कांस्टेंट है उसका। ये हो सकता है कि हाँ हम आप क्या करो उसकी लेंथ बढ़ा दो, पर लेंथ बढ़ाने से जो आपका रेजिस्टेंस है वो जनरली इंक्रीज ही होगा, है ना। तो ये हमारा मेन कंसंट्रेशन होता है कि किसी भी प्रकार पावर को जो हमारी करंट है उसको कम कर दें, करंट कम हो जाएगी तो करंट कैसे कम होगी, करंट कम करने के लिए हमने वोल्टेज को इंक्रीज़ कर दिया, जब करंट वोल्टेज बढ़ी तो करंट कम हो गई, तो इस प्रकार से हमारा जो लॉसेस है वो डिक्रीज हो जाएगा। अब आ जाइए स्टेटमेंट जो कंक्लूजन उस पर। कंक्लूजन पहला क्या बोल रहा है, reduce the time of transmission line, बिल्कुल सही है। ट्रांसमिशन जो आपकी पावर का ट्रांसमिशन हो रहा है उसकी लाइन, उसके जो आ, समय है उसको कम करने के लिए, बिल्कुल ठीक हो गया पहला भी। सेकंड पर आ जाइए, रिड्यूस द ट्रांसमिशन लॉसेस, तो अभी मैंने आपको बता दिया कि जो ट्रांसमिशन लॉसेस है उसको कम करने के लिए, ये भी ठीक हो गया। नेक्स्ट पर आ जाइए फ्रेंड्स, Make the system reliable. तो फ्रेंड्स सिस्टम को भी रिलायबल, जितना करंट आपका लिमिट में होगा या फिर जितनी आप फॉल्ट को क्या कहते हो फ्रेंड्स, अगर मैं फॉल्ट की बात करूं, अभी इसकी बात करूंगा, थर्ड वाले पर मैं आऊँगा अभी। अगर मैं फॉल्ट की बात करूं तो फॉल्ट का मतलब होता है करंट की वैल्यू अचानक इंस्टेंटेनियसली बढ़ जाना फ्रेंड्स। तो करंट की वैल्यू जो रेटेड वैल्यू से बढ़ रही है तो उसको हम बोलते हैं क्या कि हमारा सिस्टम जो है वो रिलायबल नहीं है, क्योंकि रिलायबिलिटी किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, रिलायबिलिटी जो होती है वो हमारी करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। अब जब करंट की वैल्यू यहाँ इंक्रीज हो रही है फ्रेंड्स तो आपकी रिलायबिलिटी भी तो बढ़ रही है, है ना। और अगर रिलायबिलिटी की बात करें तो रिलायबिलिटी किसके अपोजिट होती है फ्रेंड्स, ये सारे क्वेश्चन लिखते हुए चलेगा, नोट डाउन करते हुए चलेगा। रिलायबिलिटी किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, करंट के। और अगर हम वोल्टेज की या फिर इंपीडेंस की बात करें, जनरली एसी सिस्टम की हम बात करें तो इंपीडेंस की बात करेंगे, तो इंपीडेंस के केसेस में क्या हो जाएगी फ्रेंड्स, आपको पता है अगर करंट और इंपीडेंस की बात करें तो करंट इंपीडेंस के क्या होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पर क्या होगी, जो रिलायबिलिटी है वो इंपीडेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी। तो आप क्या कर रहे हो, आप इसकी वैल्यू अगर इंक्रीज़ करा देते हो, और इसकी वैल्यू कैसे इंक्रीज़ होगी, करंट की वैल्यू जब डिक्रीज़ होगी तो इसकी वैल्यू इंक्रीज़ हो जाएगी, है ना। करंट की वैल्यू जब डिक्रीज़ होगी तो आपका जो इंपीडेंस है उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी फ्रेंड्स, और जब इंपीडेंस की वैल्यू बढ़ जाएगी तो आपकी रिलायबिलिटी ठीक ठाक रहेगी। तो आप बोल सकते हो कि आपका जो सिस्टम है वो स्टेबल है, या फिर रिलायबिलिटी ना बोलकर स्टेबिलिटी बोलें तो ज़्यादा बेटर है, है ना। तो स्टेबिलिटी आपकी जो आपका सिस्टम है वो स्टेबल हो जाएगा क्योंकि करंट की वैल्यू डिक्रीज़ हो जा रही है, तो आपका जो ऑप्शन है वो तीनों ठीक हो जाएंगे, ऑल ऑफ एबव। नेक्स्ट पर आ जाइए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ इसका इसको भी पढ़ लीजिए फ्रेंड्स। नेक्स्ट है आपका skin effect is only noticeable at frequency. तो आपको पता है जो स्किन इफेक्ट होता है हाई फ्रिक्वेंसी पर होता है, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, है ना। तो हाई फ्रिक्वेंसी पर आपका जो स्किन इफेक्ट होता है वो होता है। नेक्स्ट पर आ जाइए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what is the result of skin effect. तो स्किन इफेक्ट का क्या रिजल्ट होता है ये मैं शायद पहले डिस्कस कर चुका हूँ फ्रेंड्स। अगर मैं स्किन इफेक्ट की बात करूँ तो स्किन इफेक्ट का जो आपका इफेक्ट रिजल्टेंट है या परिणाम है, परि, परिणाम है, तो परिणाम क्या होता है, इसका रिजल्ट क्या होता है, जो स्किन इफेक्ट है वो जो आपका प्रतिरोध है उसकी वैल्यू को इंक्रीज कर देता है, रेजिस्टेंस बढ़ा देता है, और जो आपका रिएक्टेंस होता है उसको घटा देता है। तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा और रिएक्टेंस घटेगा, ये दोनों कंडीशन लिखते हुए चलेगा कि स्किन इफेक्ट का रिजल्ट क्या होता है। स्किन इफेक्ट का जो प्रभाव है वो होता है आपका रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाता है और इंडक्टेंस घट जाता है। तो ऑप्शन बी
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका question number fifth,
which of the following does not affect the stability of a system. तो फ्रेंड्स इसमें कहा गया कि जो निम्नलिखित हैं, निम्नलिखित फैक्टर हैं वो स्टेबिलिटी को प्रभावित इनमें से कौन सा नहीं करता है, ये पूछा पूछने का तात्पर्य है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि स्टेबिलिटी का और आपका जो सिस्टम है, सिस्टम की स्टेबिलिटी में और करंट में या रेजिस्टेंस में क्या या इंडक्टेंस में क्या रिलेशन होता है। तो फ्रेंड्स इससे पहले जो स्टेबिलिटी का कॉन्सेप्ट बता बताया था वो उसको थोड़ा सा चेंज करिएगा। अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूँ तो स्टेबिलिटी का जो स्टेबिलिटी होती है वो directly proportional to the current, current के डायरेक्टली इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है।
शायद उसमें मैंने डायरेक्टली बता दिया था तो उसको चेंज कर लीजिएगा, इन्वर्सली होगा। और अगर मैं बात करूँ स्टेबिलिटी की तो इम्पीडेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो अब यहाँ से देखिएगा, अगर मैं बात करूँ इसकी और इस वाले केसेस की, तो आप कब बोलोगे फॉल्ट, फॉल्ट उत्पन्न हुआ है? आप तब बोलते हो फॉल्ट, फॉल्ट आया है हमारे सिस्टम में जब करंट की वैल्यू इंक्रीज हो जाती है। अब जब करंट की वैल्यू इंक्रीज होती है तो फॉल्ट आ गया फ्रेंड्स, और जब फॉल्ट आता है तो आपकी अगर करंट बढ़ गई तो आपकी जो स्टेबिलिटी है वो घट जाएगी, पहला कॉन्सेप्ट है ना। तो करंट बढ़ रही है तो आपकी स्टेबिलिटी घट जाएगी। अब बात करते हैं सेकंड वाले पॉइंट पर। सेकंड वाले में क्या कहा गया है फ्रेंड्स, आपको स्टेबल बनाना है, तो स्टेबल बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, करंट डिक्रीज करना होगा। तो जब करंट आप डिक्रीज करोगे तो जब करंट डिक्रीज होगा, और ड-, क-, करंट डिक्रीज कैसे करा सकते हो आप, जो इंपीडेंस है उसको इंक्रीज करा दो। तो इंपीडेंस अगर आप इंक्रीज करा रहे हो, इंपीडेंस इंक्रीज हो गया, करंट की वैल्यू डिक्रीज हो गई। अब क्या हुआ, इंपीडेंस इंक्रीज हो रहा है तो आपकी स्टेबिलिटी भी इंक्रीज हो रही है। तो ये दोनों कॉन्सेप्ट उसको चेंज कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा इसको। तो अब देख लीजिएगा फ्रेंड्स, स्टेबिलिटी को प्रभावित कौन-कौन से कारक नहीं करते हैं ये पूछा जा रहा है। तो आपका ऑप्शन ए है आपका रिएक्टेंस ऑफ लाइन। तो जब रजिस्ट इंपेडेंस की बात हो गई तो रिएक्टेंस उसमें आ गया फ्रेंड्स, तो प्रतिबाधा आ ही गई है ना, तो प्रतिबाधा अभी जेड से मैंने बताया था आपको, तो ए वाला ऑप्शन मतलब गलत हो गया क्योंकि ये प्रभावित करता है स्टेबिलिटी को। नेक्स्ट है आपका बी, बी पर विचार करेंगे अभी। सी क्या है आपका, रिएक्टेंस ऑफ जनरेटर, तो जनरेटर की रिएक्टेंस को भी प्रभावित करता है। आउटपुट टॉर्क, तो आउटपुट टॉर्क को भी ये प्रभावित करता है। बच्चा आपका लॉस, तो लॉस को ये लॉसेस से स्टेबिलिटी का कोई भी तालमेल नहीं है, कोई भी रिलेशन नहीं है। तो देखिएगा यहाँ पर इसका जो, अ, एक्सप्लेनेशन दिया उसमें भी आपको बता रहा है कि जो स्टेबिलिटी है उसका लॉसेस से कोई संबंध नहीं होता है, तो इसलिए जो स्टेबिलिटी है वो लॉसेस को किसी भी प्रकार से प्रभावित नहीं करती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। If X is a is the allowable voltage variation in transmission and distribution systems, determine the value of X. बोल रहा है ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में अगर एक्स स्वीकृत वोल्टेज परिवर्तन है, मतलब परमे, परमिसिबल, परमिसिबल वोल्टेज वेरिएशन है, तो एक्स की वैल्यू बताना है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि ट्रांसमिशन लाइन के लिए परमेबल जो परमिसिबल वोल्टेज होता है, वोल्टेज वेरिएशन होता है, उसकी वैल्यू होती है आपकी 12.5%। ट्रांसमिशन लाइन के लिए इतना अलाउ, अलाउेबल है, आप इतने को अलाउ कर सकते हैं अगर इतना वेरिएशन आ रहा है वोल्टेज में, तो प्लस माइनस है ये, क्या है फ्रेंड्स, प्लस माइनस। और अगर डिस्ट्रीब्यूशन लाइन की बात करें तो डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में कुछ कम होगा और वो कम कितना होगा, 6% होगा। तो अब इन दोनों के बीच का आपको निकालना है, क्यों, क्योंकि पूछ रहा है ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन दोनों में, तो 12, 12.5 और 6 के बीच का डिफरेंस निकाल लीजिएगा। तो देखिएगा ऑप्शन कौन सा आपका ठीक है। ऑप्शन 1 में कहा गया है 1 प्लस माइनस 1, ऑप्शन बी में कहा गया है प्लस माइनस 10, ऑप्शन सी में कहा गया है plus minus zero point zero zero one percent, option D में कहा गया है प्लस माइनस ट्वेल्व परसेंट। तो आपको पता है कि 12.5 और दस, छः के बीच का रेंज होना चाहिए, तो आपका 10 हो जाएगा, ठीक है ऑप्शन। नेक्स्ट पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 7 पर बोल रहा है the presence of earth in case of overhead lines, सिरोपरी लाइनों के मामले में भू की मौजूदगी।
भू की मौजूदगी किस लिए होती है पूछा जा रहा है, किसको इंक्रीज करने के लिए, किसको डिक्रीज करने के लिए। तो अब यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन के थ्रू जाते हैं फ्रेंड्स, पहले पर हम बाद में बात करेंगे। सेकंड पर आइएगा, increase the inductance of the line, तो इंडक्टेंस को इंक्रीज नहीं करता है, बिल्कुल नहीं करता है, तो गलत हो गया ये। Decrease the capacitance of the line, तो लाइन के कैपेसिटेंस को बिल्कुल ये डिक्रीज नहीं करता और बल्कि इंक्रीज कर देता है ये। Decrease inductance of the line, तो इंडक्टेंस से भी कोई मतलब नहीं, कैपेसिटेंस से मतलब है, क्योंकि आपको पता है ट्रांसमिशन लाइन या ओवरहेड लाइन और अर्थ के बीच में क्या बनता है, आपका कैपेसिटेंस फॉर्म हो, हो जाता है। इसका भी इंट्रोडक्शन पार्ट मैंने बताया था, उसी में मैंने बता दिया था कैपेसिटेंस फॉर्म हो रहा है, कैपेसिटर बन रहा है, तो जो कैपेसिटेंस की वैल्यू है उसको क्या करता है ये इंक्रीज कर देता है। तो option A is the right answer. Next पर आ जाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया है if supply frequency increases the skin effect is, यदि प्रदाय आवृत्ति बढ़ाए बढ़ जाए तो त्वचिक प्रभाव। अगर फ्रेंड्स हम बात करें फ्रिक्वेंसी की, तो फ्रिक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है हमारा स्किन इफेक्ट, जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी स्किन इफेक्ट उतना ज़्यादा होता है फ्रेंड्स। तो डायरेक्टली ये फॉर्मूला है आपका कि आपका जो स्किन इफेक्ट है वो डायरेक्टली इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए, ये है, ये है फॉर्मूला, इसको नोट डाउन करते हुए चलिएगा। फ्रिक्वेंसी इंक्रीज हो रही है तो आपका जो स्किन इफेक्ट है फ्रेंड्स वो इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट पर आ जाइए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका skin effect exist only in, तो आपको पता है जो स्किन इफेक्ट है वो जब फ्रिक्वेंसी की बात कही जा रही है यहीं से इसी से निकल रहा है, जब फ्रिक्वेंसी की बात आ रही है तो ऑब्वियसली वो एसी सिस्टम में ही काम करेगा। तो नाइन इसका जो ऑप्शन आपका क्वेश्चन नंबर नाइन है उसका ऑप्शन हो जाएगा आपका एसी, ठीक है, एसी सिस्टम। तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, एसी सिस्टम, ठीक है, AC AC overhead transmission line, ठीक है। नेक्स्ट पर आ जाइए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है the skin effect of the conductor increase the effective value of, जो स्किन इफेक्ट है वो कौन सी वैल्यू को इंक्रीज कर रहा है, ये पूछने का मतलब है। किसी चालक का स्किन प्रभाव निम्न में से किसके प्रभावी मान को बढ़ाता है। तो ऑप्शन ए क्या दे रखा है आपका, इंडक्टेंस ऑफ द कंडक्टर, बिल्कुल नहीं बढ़ाता इंडक्टेंस। अभी मैं आपको पहले ही शायद इससे पहले बता चुका था कि जो स्किन इफेक्ट है वो क्या करता है, रेजिस्टेंस की वैल्यू इंक्रीज कर देता है, और जो इंडक्टेंस जो रिएक्टेंस होता है उसकी वैल्यू को क्या करता है वो डिक्रीज कर देता है। तो अब इसमें से पहचान लीजिए आपका रेजिस्टेंस इंक्रीज होना चाहिए, तो रेजिस्टेंस सेकंड में इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो स्किन इफेक्ट क्या करता है, जो रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू को इंक्रीज कर देता है और जो रिएक्टेंस है उसकी वैल्यू को डिक्रीज कर देता है। तो नेक्स्ट पर आ जाइए, standard wires are mainly used to, गुम्फित या स्टैंडर्ड तारों को विशेषकर इसलिए प्रयोग किया जाता है ताकि, किस लिए यूज़ किया जाता है? अब हम इसके जो ऑप्शन है उस पर विचार करते हैं फ्रेंड्स। जो आपका स्टैंडर्ड कंडक्टर है उसकी बात कही गई है कि किस लिए उसको यूज़ किया जाता है। तो ऑप्शन ए में पूछ रहा है रिड्यूस स्किन इफेक्ट। तो स्किन इफेक्ट को कम करने के लिए आपको पता है जो हॉलो कंडक्टर है उसका यूज़ करते हैं, है ना। हॉलो की बात करेंगे मतलब जो खोखला होता है कंडक्टर उसकी बात कर रहे हैं, हॉलो कंडक्टर। ये पढ़ा होगा फ्रेंड्स, अगर नहीं पढ़ा तो इस पर अभी आगे चर्चा करेंगे। हॉलो कंडक्टर क्या करता है, स्किन इफेक्ट को कम करता हुआ चलता है। इसको लिखते हुए चलेगा, स्किन इफेक्ट को कम करने के लिए किसका यूज़ करते हैं, हॉलो कंडक्टर का यूज़ करते हैं। अगर बात करें हम स्टैंडर्ड कंडक्टर की, मतलब गुम्फित कंडक्टर, तो गुम्फित कंडक्टर क्या करता है, गुम्फित कंडक्टर करता है रिड्यूस मेटल फैटीग, जो तनाव है उसको कम करता है ट्रांसमिशन लाइन के हमारे। और सेकंड क्या है आपका, रिड्यूस प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट, और प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट को भी कम कर देता है। तो आपका जो ऑप्शन है वो डी ठीक हो जाएगा, बी एंड सी। नेक्स्ट पर आ जाइए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में क्या कहा गया है। नेक्स्ट में बोल रहा है friends, as the voltage of transmission increases the value of conductor, means जो हमारी वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन है उसमें अगर हम वोल्टेज में उसकी ट्रांसमिशन लाइन की वोल्टेज में अगर हम वृद्धि कर रहे हैं तो चालक के आयतन में क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, अगर हम बात करें जो हमारा वोल्टेज है, वोल्टेज किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो आपकी जो वॉल्यूम ऑफ द कंडक्टर है उसके। तो वॉल्यूम ऑफ द कंडक्टर के जब इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है तो आपने क्या किया, वोल्टेज की वैल्यू इंक्रीज़ कर रहे हो। जब वोल्टेज की वैल्यू इंक्रीज़ करोगे तो जो आपका आयतन है या फिर जो आपका वॉल्यूम है मटेरियल का या फिर वायर का, कंडक्टर का, तो वो क्या होगा फ्रेंड्स, वो आपका कम हो जाएगा। तो इसमें क्या क्या करना है आपको, आपके जो करंट कंडक्टर है उसका जो मटेरियल का आयतन है उसको कम कर देना। तो आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो आयतन हमारा क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, डिक्रीज हो जाएगा। इस फॉर्मूले को भी नोट डाउन करते हुए चलेगा, वोल्टेज वॉल्यूम, ठीक है, ये है फ्रेंड्स। एक सेकेंड में इसको हटाऊं फ्रेंड्स, ये है फ्रेंड्स, ठीक है। वॉल्यूम या फिर वॉल्यूम को लगा लीजिएगा, वॉल्यूम किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा आपके वोल्टेज के स्क्वायर के फ्रेंड्स। इसको लिखते हुए चलिएगा, यहाँ डायरेक्टली क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, इस पर न्यूमेरिकल भी आ सकता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट पर आ जाइए question number next, if 5000 kilowatt power is transmitted at 220 kilovolt KV in place of 11 KV, reduction in the value of electrical current will be. पूछ रहा है कि यदि 5000 किलोवाट शक्ति 11 केवी के स्थान पर 220 केवी पर परेश, परोषित की जाए, मतलब ट्रांसमिटेड की जाए, पारिषित की जाए, तो विद्युत धारा के मान में कमी होगी। अब कितनी कमी होगी, फॉर्मूले से आप निकाल लीजिएगा। अगर आपको पता है फार्मूला तो ठीक है, नहीं पता तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर मैं उसका सोल्यूशन भी लेकर आया हूँ फ्रेंड्स। देख लीजिएगा आपका क्या है, अब जो आपका वोल्टेज है वो कितना दे रखा था, 11 के बी की जगह आप कितने पर करने जा रहे थे, तो पहले तो आप 11 के बी पर कर रहे थे, तो 11 के बी पर पहले निकालिए आप। P बराबर क्या होता है, बी आई होता है। P बराबर बी आई से आप यहाँ से पहले करंट की वैल्यू को निकालिए फ्रेंड्स। तो P कितना है आपका, P तो 5000 था, 5000 था, और आपका 11 के बी था, किलो से किलो कट जाएगा ऊपर नीचे, है ना, कैंसिल आउट हो जाएगा फ्रेंड्स के, किलो से। तो आपका जो वैल्यू है वो कितना आ जाएगा, चार सौ चौवन पॉइंट पाँच चार एम्पियर, इतना आ जाएगा, four hundred fifty four point five four ampere आ गया। अब अगर हम बात करें सेकंड केस की, सेकंड केस क्या है, टू ट्वेंटी वोल्ट के बी। तो अब इसका निकाल लीजिएगा फ्रेंड्स। अब इसका निकालोगे तो कैसे आ जाएगा फ्रेंड्स, सेम उसी प्रोसीजर को अपनाना है आपको, तो twenty two point seven three आ जाएगा आपका एम्पियर। अब आपको निकालना है कितना परि, कितना उसमें प्रतिशत की कमी आएगी। तो आप कमी कैसे निकालते हो, मतलब लॉसेस कैसे निकालते हो, ये परसेंटेज का सवाल हो गया एक प्रकार से, जो आपके मैथ्स में आप मैथमेटिक्स में आप करते हो जो। तो अब आप देख लीजिएगा आपका प्राइमरी कितना था, प्राइमरी ये था, सेकेंडरी कितना हो गया, ये हो गया। तो आपका रियल वैल्यू क्या थी, real value minus apparent value या बाद वाली वैल्यू या measured value upon real value into hundred. अब सारी वैल्यू को यहाँ पुट कर दो और कैलकुलेट कर लो तो 95% हो जाएगा आपकी, 95% क्या होगी, कमी हो जाएगी। तो option B is the right answer. Next पर आ जाइए, in pure resistive circuit power factor will be. तो आपको इसमें कोई संदेह नहीं होना चाहिए, आपका जो पावर फैक्टर है वो यूनिटी होता है फ्रेंड्स, ठीक है, वन होगा, ठीक है, अगर आपका प्योरली रजिस्टिव लोड है तब। नेक्स्ट पर आ जाइए, the presence of earth in case of overhead transmission line. तो फ्रेंड्स आई थिंक ये मैं बता चुका हूँ, ये हो गया है क्वेश्चन, ये दोबारा आ गया क्वेश्चन ए, इसका आंसर ठीक होगा। तो नेक्स्ट पर आ जाइए, if B represent the conductor diameter Y D, conductor diameter कितना है फ्रेंड्स, डी हो गया। Skin effect will be proportional to, अब ये पूछना चाह रहा है कि जो आपका डायमीटर है वो तो डी है, अब पूछ रहा है जो आपका कंडक्टर का व्यास है उसको तो डी बोल दिया, तो ये बोल रहा है स्किन इफेक्ट के अनुपाती है, मतलब कौन सा स्किन इफेक्ट के, तो जो स्किन इफेक्ट है वो आपके स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा फ्रेंड। तो एक, एक क्वेश्चन ये आ गया आपका, मतलब एक ऑप्शन ये भी आ गया आपका। नेक्स्ट स्किन इफेक्ट को लिखिएगा, skin effect directly proportional diameter of diameter के स्क्वायर के बराबर, कंडक्टर के डायमीटर के स्क्वायर के बराबर हो, इनवर्सली डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। तो इसको नोट डाउन करते हुए चलेगा। नेक्स्ट पर आ जाइए, a load power factor of 0.95 lagging implies reactive power demand of. तो हमको रिएक्टिव पावर डिमांड की बात क-, अ, बताना। तो रिएक्टिव पावर, रिएक्टिव पावर को किससे हम डिनोट करते हैं फ्रेंड्स, अ, साइन से डिनोट करते हैं, और कॉस की वैल्यू दे रखी है। रिएक्टिव पावर क्या होती है, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है फ्रेंड्स। रिएक्टिव पावर होती है आपकी साइन थीटा, और जो कॉस थीटा है, कॉस थीटा होता है हमारा पावर फैक्टर, तो पावर फैक्टर हमको दे रखा है, पावर फैक्टर कितना दे रखा है, कॉस फाई, फाई अगर मानोगे तो फाई लिख के चलिएगा, थीटा मानोगे तो थीटा मान के चलिएगा, तो 0.95 हो गई। और हमारे पास जो वैल्यू है वो किसकी पूछ रहा है, वो प्रतिघातीय शक्ति माप की, मतलब रिएक्टिव पावर डिमांड की बात करी गई है। तो रिएक्टिव पावर की बात करें तो रिएक्टिव पावर को हम सी, जो साइन है साइन से डिनोट करेंगे फ्रेंड्स। तो साइन बराबर साइन थीटा या साइन फाई बराबर आप कैसे लिख सकते हो, under root one minus cos square phi. तो कॉस की वैल्यू यहाँ से पुट कर दोगे और जब कॉस की वैल्यू पुट करोगे तो आंसर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कैलकुलेट कर लीजिएगा, सिंपल है वैसे तो, जो भी आए बताइएगा फ्रेंड्स। ये रहे आज के क्वेश्चन फ्रेंड्स। अगर फ्रेंड्स आपको दिल से अच्छा लगा है तो उसको लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसको जोड़िए, क्योंकि आपको पता है फ्रेंड्स कि मार्केट में जो आपके एम सी क्यूज़ हैं वो बिल्कुल अवेलेबल नहीं है। तो अगर हम बता दें कि हमारे इस चैनल पर कौन-कौन से आपके जो सिलेबस है उसको कंप्लीट किया जा रहा है, तो ये हमारे सब्जेक्ट चल रहे हैं फ्रेंड्स।